So hey guys, hello, welcome back to another live trading and learning video. Guys देखिए आज मतलब थोड़ा सा सीरियस इशू है। देखिए पहले तो आज बहुत ज़्यादा ओवर ट्रेड हो चुका है मुझसे एंड uh, मैं करेजी इसलिए एक्सेप्ट कर रहा हूँ कि बहुत ओवर ट्रेड्स हुए, कुछ भी ट्रेड्स लगे, क्योंकि रीज़न क्या था ना, मैंने जब पोजीशन लिया था कॉल साइड, देखिए आज मार्केट ने पूरा मोमेंटम दिया है पुट साइड में, बट मेरा व्यू थोड़ा सा रिवर्सल वाला था। मैं सोचा था कि यार यहाँ से रिवर्सल होने वाला है, ठीक है। सो, मैंने कॉल साइड कुछ पोजीशन लिया था सिक्सटी क्वांटिटीज़ के साथ एंड विद इन उसी वक्त में मेरा हो जाता है लॉस, ठीक है। क्यों हो जाता है? क्योंकि hundred points directly hundred to one thirty points के अराउंड अराउंड प्रीमियम टूट जाते हैं। एंड वहाँ पर क्या था ना, मेरा मतलब नेट काम नहीं कर रहा था, ठीक है। तो मैंने कुछ अपना एसएल लगाया नहीं था। अब एसएल मैंने लगाया नहीं, उसके वजह से क्या हुआ ना, सिक्स थाउजेंड की मेरे पर मतलब the loss was around eight eight thousand three hundred के आसपास में कुछ लॉस हुआ था, जो कि थोड़ा सा मैंने और होल्ड किया, वो सिक्स थाउजेंड के आसपास में मैंने कट किया वो। आप लोग देख पाएंगे, रुक जाओ, ये मैं एग्जैक्ट बताता हूँ आपको। देखिए five thousand six forty five के आसपास में मैंने लॉस बुक किया था, ठीक है। तो ऑब्वियसली यार ये मेरे लिए पर्सनली बहुत बड़ा लॉस है, ठीक है। यानी दो दिन की मेहनत पूरी एक दिन में ज़ीरो। देख लीजिए आप, ये थी पोजीशन। यहाँ से मुझे लग रहा था कि मार्केट में रिवर्सल आएगा एंड फाइव हंड्रेड की लेवल ब्रीच हो जाएगी, बट वैसा हुआ नहीं। um, मेरा नेट इशू के कारण मतलब स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, डायरेक्टली मैनुअली मुझे एग्जिट करना पड़ा लॉस को। एंड फिर देखिए अब मेरे हाथ में एक ही चीज़ थी, या तो मैं सिस्टम क्लोज कर दूं या तो और ट्रेड्स लूँ, ठीक है। तो मैंने प्रेफर किया कि चलो मैं थोड़ा ये करता हूँ स्कैल्पिंग। लास्ट ट्रेड जो था ये वाला था, मैं इसका रीज़न लॉजिक रुकिए आपको एक्सप्लेन कर ही देता हूँ। वैसे तो मतलब बहुत ज़्यादा गलती हुई है मुझसे आज, मतलब मेरे से एक्सपेक्टेड नहीं था कि मैं इतना ओवर ट्रेड करूँगा, बट एनीवेज चलो कुछ तो अच्छा हुआ, सिक्स थाउजेंड का लॉस कवर करके हमने थाउजेंड रुपीज़ ही लॉस रखा है, so that is good. And चलिए ये देखिए, ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ एंड ये बेस पर मैंने एक पोजीशन uh, लिया था, ठीक है। थ्री ट्वेंटी नाइन के आसपास में जो रेजिस्टेंस था, जैसे ही इसका ब्रेकआउट हुआ मैंने एग्जिट किया था, मैंने फुल होल्ड नहीं किया था, ठीक है। सो इसके आसपास ही सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ था। बाकी पूरा दिन मेरा ऐसा ही गया है वेस्ट। सो मिलता हूँ कल अच्छे माइंडसेट के साथ। आपको वीडियो पसंद आएगा तो please like share and subscribe. देखिए यार।